नमस्कार दोस्तों, सभी का बहुत बहुत स्वागत है ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर। हम आपके लिए 100 प्रश्न लेकर आए हैं gk के। यहां पर हम 900 तक प्रश्न पढ़ चुके हैं। आज 1000 प्रश्न पूरे हो जाएंगे। 900 से लेकर 1000 तक के क्वेश्चन आपको मिलेंगे। यदि आपने पुराने वीडियो नहीं देखे तो लास्ट में आपको वीडियो के लिंक दे दूंगा, जरूर देख लेना, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। स्टार्ट करते हैं पूरे वीडियो को, 100 के 100 क्वेश्चन अच्छे से देखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन देखिए, आजीविक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो आजीविक संप्रदाय के संस्थापक मक्खली गौशाल थे। यहां तक मैंने क्वेश्चन करा दिए थे 901। ये आपसे क्वेश्चन पूछा था, उस्ताद मंसूर खां किसके शासनकाल के प्रसिद्ध चित्रकार थे? तो उस्ताद मंसूर खां जहांगीर के शासनकाल के प्रसिद्ध चित्रकार थे, ऑप्शन नंबर बी। वैदिक साहित्य में प्रयुक्त ब्रीही शब्द का अर्थ क्या है? तो ब्रीही ये जो शब्द यूज किया गया था ये इसका अर्थ होता है चावल, ऑप्शन नंबर डी चावल प्रश्न के लिए राइट आंसर है। अमीर खुसरो का जन्मस्थल क्या है? तो अमीर खुसरो का जन्मस्थल है Patiala, option number C Patiala right answer है। रामचरितमानस यहां पर किसने लिखी थी? तो रामचरितमानस होगा, option number C Ramcharitmanas Tulsidas ji ने लिखी थी, option number C right answer है। वह अंतिम हिंदू राजा जिसने हिंदू स्वराज स्थापित करने में कुछ हद तक सफलता पाई कौन थे? तो उनका नाम है आपका Chhatrapati Shivaji Maharaj, option number A यहां पर राइट आंसर है। गुरु गोविंद सिंह कौन थे? तो गुरु गोविंद सिंह यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, सिखों के दसवें और अंतिम गुरु थे, खालसा के संस्थापक भी थे सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में और दशम ग्रंथ के रचयिता। उपरोक्त सभी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। विजयनगर कला के उदाहरण कहां पाए जाते हैं? तो विजयनगर कला के उदाहरण राइट आंसर हो जाएगा Hampi, option number B Hampi right answer है। अकबर के दरबार में आने से पहले मियां तानसेन किसकी सेवा में थे? तो तानसेन ये राजा रामचंद्र की सेवा में थे, option number C right answer है। मुगल साम्राज्य के पतन के समय जाटों ने किनके नेतृत्व में एक राजनीतिक शक्ति के रूप में स्वयं को संगठित किया? तो जो जाट थे उन्होंने चूड़ामन के नेतृत्व में एक राजनीतिक शक्ति को संगठित किया, option number B. Jaipur, Delhi, Mathura और उज्जैन में जंतर मंतर के नाम से वेधशाला का निर्माण किसने कराया? तो जंतर मंतर बनवाया था सवाई राजा जयसिंह ने, option number A Jaisingh right answer है प्रश्न के लिए। दिल्ली सल्तनत का कौन सा शासक नहरों, जलाशयों, झीलों और सिंचाई सुविधाओं के निर्माण के लिए सुविख्यात है? तो ये सभी चीजें बनवाने में फिरोज शाह तुगलक विख्यात है। नहर बनाए थे, जलाशय बनाए थे, झील और सिंचाई के लिए, ऑप्शन नंबर सी। जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था उस समय ब्रिटिश भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो ब्रिटिश भारत का governor general option number B Canning, Lord Canning right answer हो जाएगा।
जब ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई उस समय भारत का शासक कौन था? कई बार पूछा गया क्वेश्चन है, मोस्ट आईएमपी टिक कर लो इसको, स्टार लगा लो, कई बार आपसे आगे भी पूछा जाएगा। अकबर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मगध का कौन सा शासक बुद्ध का समकालीन था? तो मगध के समय जब बुद्ध थे उस समय आपका बिंबिसार, ऑप्शन नंबर यहां पर सी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। श्री ए ओ ह्यूम जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक थे वो एक क्या थे? तो ए ओ ह्यूम जी ये सिविल कर्मचारी थे, option number C right answer है। वैदिक युग के लोग द्वारा सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया गया था? तो वैदिक लोगों के योग, वैदिक युग के लोगों ने लोहा का प्रयोग किया था, ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर है। नरम दलीय राष्ट्रवादी आंदोलन की मांग क्या थी? तो नरम दलीय राष्ट्रवादी आंदोलन न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण करना चाहता था, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, नरम दल के लोग। हड़प्पा सभ्यता का कौन सा स्थल भारत में नहीं था? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से बालाकोट, ये हड़प्पा सभ्यता का स्थल है और ये भारत में नहीं है, बालाकोट भारत में नहीं है। आर्य भारत में किस रूप में आए थे? तो जो आर्य लोग थे ये आक्रमणकारी के रूप में भारत आए थे, ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से कौन सा नेता नरमपंथी नहीं है? मतलब गरमपंथी था, नरमपंथी नहीं था। लाला लाजपत राय ये नरमपंथी नहीं थे, गरमपंथी दल के थे, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन इंडियन नेशनल कांग्रेस का पहला मुस्लिम अध्यक्ष बना था? सबसे पहला मुस्लिम अध्यक्ष Badruddin Tyabji, option number B Badruddin Tyabji प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारत का राष्ट्रीय पंचांग कैलेंडर किस पर आधारित है? तो राष्ट्रीय पंचांग शक संवत पर आधारित है, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से किसने यह नारा दिया था कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है? तो ये जो नारा दिया गया था ये दिया गया था बाल गंगाधर तिलक जी का, स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं से मैं इसे लेकर रहूंगा, ये बाल गंगाधर तिलक जी ने कहा था। निम्नलिखित में से कौन सा एक अन्य तीनों के समसामयिक नहीं था? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा मिलिंद। बिंबिसार, गौतम बुद्ध और प्रसेनजीत ये समसामयिक हैं, मिलिंद इनके समसामयिक नहीं था, ऑप्शन नंबर सी। अठारहवीं शताब्दी में भारत में लड़े गए युद्धों का निम्नलिखित में से सही कालानुक्रम कौन सा है? तो जो अठारहवीं शताब्दी में युद्ध लड़े गए थे, सबसे पहला था अंबर का युद्ध, उसके बाद हुआ था प्लासी का युद्ध, उसके बाद हुआ था वांडीवाश का युद्ध और उसके बाद हुआ था बक्सर का युद्ध। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है, अंबर, प्लासी, वांडीवाश और बक्सर। कुंवर सिंह अठारह सत्तावन में विद्रोह के एक प्रमुख नायक थे, ये किससे संबंधित थे? तो जो कुंवर सिंह जी थे ये बिहार में अठारह सौ सत्तावन के नायक थे, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन एक क्षेत्र अठारह सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से राइट आंसर हो जाएगा चित्तौड़, क्रांति से अठारह सत्तावन की क्रांति से प्रभावित नहीं था।
निम्नलिखित में से कौन फेबियन आंदोलन के प्रस्तावक थे? तो फेबियन आंदोलन एनी बेसेंट इसके प्रस्तावक थी। Option number A right answer है। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान सक्रिय होने वाले गदर क्रांतिकारियों का आधार स्थल क्या था? तो जो गदर क्रांतिकारी थे ये आपके उत्तरी अमेरिका, इसका इनका आधार स्थल था। ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से किसने वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट निरस्त किया? तो vernacular press act Lord Ripon ने निरस्त किया। Option number B right answer है, लॉर्ड रिपन। 1931 ईस्वी में अंग्रेज कांग्रेस के कराची अधिवेशन में मूल अधिकारों पर प्रस्ताव का प्रारूप निम्नलिखित में से किसने दिया था? तो मूल अधिकारों की बात की थी, कराची अधिवेशन की बात है और राइट आंसर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। 1931 की बात है, ऑप्शन नंबर सी। किस कांग्रेस सत्र में कार्यकारी कमेटी को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का अधिकार दिया गया था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन ये लखनऊ सत्र में प्रारंभ करने का अधिकार दिया था, ऑप्शन नंबर सी लखनऊ सत्र। वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस को छोड़ने के पश्चात सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? तो सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। Option number D forward bloc right answer है प्रश्न के लिए। निम्न में से किस एक प्रदेश में 1935 ईस्वी के अधिनियम के अंतर्गत कांग्रेस की मंत्रिमंडल मंत्रिपरिषद का गठन नहीं हुआ था? तो 1935 ईस्वी की बात हो रही है, Punjab, option number D Punjab प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित चार वेदों में से किस एक में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन किया गया है? तो जादुई माया वशीकरण Atharvaveda, option number C right answer है। लॉर्ड माउंटबेटन विशेष अनुदेशों के साथ वायसराय के रूप में भारत कब आए थे? तो लॉर्ड माउंटबेटन आए थे कांग्रेस को विभाजन स्वीकार करने हेतु मनाने के लिए, ऑप्शन नंबर यहां पर डी, कांग्रेस को विभाजन स्वीकार करने हेतु मनाने के लिए प्रश्न के लिए राइट आंसर है। दिल्ली का सुल्तान जो भारत में नहरों के सबसे बड़े नेटवर्क के निर्माण के लिए प्रसिद्ध था कौन था? तो नहरों का नेटवर्क बनाया था, दिल्ली का सुल्तान था, उसका नाम था Firoz Shah Tughlaq, option number C. GT road किसके शासनकाल में बनाई गई थी? तो जीटी रोड बनी थी आपकी शेर शाह सूरी के समय, option number C right answer है। अंतिम मुगल सम्राट इनमें से कौन सा था? तो आखिरी था बहादुर शाह जफर या फिर बहादुर शाह द्वितीय, option number D right answer हो जाएगा। इसी को रंगून भेज दिया था। शक संवत जो 78 ईसा पूर्व से प्रारंभ होता है प्रकट करता है, तो शक संवत प्रकट करता है कनिष्क का शासन आरंभ का, option number A right answer है। वास्को डी गामा ने भारत की समुद्री मार्ग जो है आशा अंतरीप होकर ढूंढा और सबसे पहले कहां पर पहुंचा था? तो सबसे पहले वास्को डी गामा पहुंचा था कालीकट पर, ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है कालीकट। निम्नलिखित में से किस राष्ट्रवादी नेता ने जर्मनी और ब्रिटेन के युद्ध को ऐसे देवी अवसर के रूप में देखा जो भारतीयों को लाभान्वित कर सकता है? तो जर्मनी और ब्रिटेन का जो युद्ध हुआ था इनमें से इस अवसर को सुभाष चंद्र बोस जी ने देखा था, option number C right answer है। अंग्रेजों के शासनकाल में भारत में उद्योगों का स्वतंत्र विकास नहीं हुआ, इसका क्या कारण था? तो स्वतंत्र विकास नहीं हो पाया क्योंकि विदेशी पूंजी की दुर, जो है दुर्लभता थी, option number B right answer हो जाएगा।
ईसा की तीसरी सदी से जबकि हूणों के आक्रमणों से रोमन साम्राज्य को समाप्त कर दिया, भारतीय व्यापारी आधिकारिक किस पर निर्भर करते थे? तो भारतीय व्यापारिक जो थे ये निर्भर करते थे आपके दक्षिण पूर्व एशियाई व्यापार पर। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा। हम्पी के खंडहर किस राज्य के हैं? तो हम्पी के जो खंडहर हैं ये आपके हैं कर्नाटक राज्य में। Option number B right answer हो जाएगा। संभाजी के पश्चात निम्नलिखित में से किसने मराठा राज्य की भागदौड़ संभाली थी? तो संभाजी के पश्चात आए थे आपके Raja Ram. Option number A right answer है। सबसे पहले रेलवे लाइन किसके शासनकाल में निर्मित हुई? सबसे पहले रेलवे लाइन लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में निर्मित हुई। ऑप्शन नंबर ए। मंदिरों की उत्तर शैली किस रूप में जानी जाती है? तो मंदिरों की उत्तर शैली नागर शैली कही जाती है। ऑप्शन नंबर बी नागर शैली राइट आंसर है। कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन कब किया था? तो कांग्रेस छोड़ी थी और फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन उन्नीस सौ उनतालीस में किया था। Option number A right answer है। नमक सत्याग्रह एवं दांडी यात्रा पर सरकार की तत्कालिक प्रतिक्रिया क्या थी? तो तत्कालिक प्रतिक्रिया थी कि सरकार ने दमनात्मक उपयोग का सहारा लिया था। Option number C right answer हो जाएगा। निम्नलिखित भवनों में से कौन सा फतेहपुर सीकरी में नहीं है पूछा गया, नहीं है। तो देखिए बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी में है, अनूप तालाब भी है और पंचमहल भी है। किला कोहना मस्जिद ये फतेहपुर सीकरी में नहीं है। सही चयन कीजिए, एक तरफ सम्राट है, एक तरफ मकबरा है। पहले दिया है बाबर लाहौर, अकबर, बाबर, जहांगीर और शाहजहां, इन सब के आपको चूज करना है। तो अब मैं आपको बता देता हूं सही आंसर सीधे, और आपको बता देता हूं किसकी कहां पर है, किसका मकबरा कहां पर है। तो सबसे पहले बाबर का मकबरा ये आपका है काबुल में, बाबर का मकबरा काबुल में है। अकबर का मकबरा राइट आंसर हो जाएगा, ये है आपका सिकंदरा में। इसके बाद है आपका जहांगीर का मकबरा, जहांगीर का लाहौर में है, और शाहजहां का है आगरा में। मतलब ऑप्शन नंबर यहां पर सी प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। ए का तीन, बी का चार, सी का एक और डी का दो। याद कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो। किसके गणतंत्र में बुद्ध ने महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था? तो बुद्ध ने महापरिनिर्वाण ये प्राप्त किया था मल्ल के गणतंत्र में। Option number A Malla right answer है। निम्नलिखित में से किस एक अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नरम दल और गरम दल में विभाजन हुआ था? तो नरम और गरम दल सूरत अधिवेशन में विभाजित हुआ था। ऑप्शन नंबर सी। बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है, तो बुद्ध के उपदेशों का संग्रह सुत्त पिटक में है। Option number B right answer. गुप्त शासकों द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के को क्या कहा जाता था? तो चांदी के सिक्कों को रूपक कहा जाता था, जो गुप्त साम्राज्य ने जारी किया। ऑप्शन नंबर डी रूपक राइट आंसर हो जाएगा।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज स्वीकार कर लिया था? तो पूर्ण स्वराज को स्वीकार कर लिया गया था लाहौर अधिवेशन में। Option number C right answer है। भारत को स्वतंत्रता देने का ब्रिटिश विचार किस कारण से बदल गया था? तो भारत को स्वतंत्रता देने का ब्रिटिश विचार बदल गया था। इसका रीजन था सबसे पहले ब्रिटेन की सरकार के बदलने के कारण सबसे पहले ये, और दूसरा रीजन था भारत में राष्ट्रीयता के बढ़ते हुए ज्वार के कारण। मतलब दो और तीन सही है। ऑप्शन नंबर भी दो और तीन प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। जनगण मन गान की रचना रविन्द्रनाथ टैगोर ने की थी, जो जनवरी 1912 में सर्वप्रथम प्रकाशित हुआ था। इसका शीर्षक क्या था? तो जनगण मन जो शीर्षक से प्रकाशित हुआ था उसका नाम था Bharat Vidhata. Option number A right answer है। दांडी मार्च के दौरान प्रसिद्ध गान रघुपति राघव राजा राम के संगीतकार किसको जाना जाता है? तो रघुपति राघव राजा राम, ये जो संगीतकार हैं इनके राइट आंसर हो जाएगा Digambar Vishnu Paluskar. Option number C प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। नरम दल और गरम दल के बीच मतभेद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस सम्मेलन में घुमा के पूछा गया है? मतभेद या फिर विभाजन, दोनों एक ही चीज है, दोनों सूरत अधिवेशन में हुई थी। चाहे आ जाए कि विभाजन कब हुआ था, चाहे आ जाए मतभेद कब हुआ था, ऑप्शन नंबर डी लगा देना। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि थी, तो सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि अस्पष्ट थी, हम पढ़ नहीं सकते। Option number D right answer है। निम्नलिखित में से कौन बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म का पर्याय है? तो बौद्ध धर्म और जैन धर्म का पर्याय आंसर है अहिंसा। दोनों में अहिंसा की बात कही गई है। त्रिपिटक का एक, त्रिपिटक डैश का एक धार्मिक ग्रंथ है, तो त्रिपिटक ये आपका बौद्ध धर्म का धार्मिक ग्रंथ है, ऑप्शन नंबर सी। पांड्य वंश की राजधानी कहाँ थी? तो पांड्य वंश की राजधानी मदुरै थी, option number C Madurai right answer है। इनमें से अलीपुर बम केस में कौन शामिल थे? तो अलीपुर बम केस जो हुआ था अरविंद घोष जी शामिल थे, option number A right answer है, अरविंद घोष जी। सिख गुरु अर्जुन देव का वध किसके शासनकाल में हुआ था? तो गुरु अर्जुन देव का वध हुआ था जहांगीर के शासनकाल में, option number D right answer है। रामानुज ने किसका उपदेश दिया था? तो रामानुज भक्ति का उपदेश दिया था, option number C right answer है। निम्नलिखित में से किसने अठारह सत्तावन के विद्रोह में भाग ही नहीं लिया था? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिखा रहे हैं, या राइट आंसर हो जाएगा Bhagat Singh, option number C Bhagat Singh ने भाग नहीं लिया था, उस समय नहीं हुआ था भगत सिंह के समय। 17 अक्टूबर 1940 को व्यक्तिगत सत्याग्रह किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो व्यक्तिगत सत्याग्रह ये आचार्य विनोबा भावे ने शुरू किया था, ऑप्शन नंबर डी। पल्लवों की राजधानी कहाँ थी? तो पल्लवों की राजधानी आपकी Kanchi, option number B Kanchi right answer है। कौन सी दो सभ्यताओं ने गांधार कला शैली की रचना में सहायता प्रदान की? तो गांधार कला शैली की रचनाओं में यूनानी और रोमनों ने सहायता प्रदान की, ऑप्शन नंबर सी। महाराष्ट्र में जो एलोरा की गुफा है उसका निर्माण किसके शासनकाल में हुआ? तो एलोरा की गुफा राष्ट्रकूटों के समय बनी है, ऑप्शन नंबर ए। कांग्रेस का प्रथम विभाजन कहां पर हुआ था? तो कांग्रेस का सबसे पहला विभाजन सूरत में हुआ, option number A right answer है। किस स्थान के निकट प्रसिद्ध कलिंग युद्ध लड़ा गया था? तो कलिंग युद्ध ये उदयगिरी के निकट लड़ा गया था, option number A Udayagiri right answer है। ब्रिटिशों ने किसके द्वारा? ब्रिटिशों के द्वारा। प्लासी का युद्ध किसके साथ लड़ा गया था? तो जो प्लासी का युद्ध हुआ था सिराजुद्दौला और ब्रिटिशर्स में हुआ था, ऑप्शन नंबर बी। गोलकुंडा किला किस राज्य में है? तो गोलकोंडा किला ये आंध्र प्रदेश में है, option number D Andhra Pradesh right answer है। फ्रंटियर गांधी किसे कहा गया है या कहा गया था? तो frontier Gandhi Khan Abdul Ghaffar Khan, option number C right answer है। निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध चटगांव शस्त्रागार धावे को आयोजित किया था? तो सूर्य सेन ने आयोजित किया था, option number B right answer है। निम्नलिखित में से कौन सत्य शोधक समाज का संस्थापक था? तो सत्य शोधक समाज का संस्थापक Jyotiba Phule ji, option number B Jyotiba Phule प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसके पक्षधर नेहरू जी थे? तो नेहरू जी यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से राइट आंसर हो जाएगा ये भारी औद्योगिक औद्योगिकीकरण के पक्षधर थे। निम्नलिखित में से किस एक प्रदेश में सन 1935 के अधिनियम के अंतर्गत कांग्रेस की मंत्री परिषद का गठन नहीं हुआ? तो राइट आंसर हो जाएगा मंत्री परिषद का गठन पंजाब में नहीं हुआ, ऑप्शन नंबर डी। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान सक्रिय होने वाले गदर क्रांतिकारियों का आधार स्थल क्या था? तो गदर क्रांतिकारियों का आधार स्थल यह था पश्चिमी अमेरिका, ऑप्शन नंबर सी। अभी ये क्वेश्चन आ चुका है। जय जवान जय किसान का नारा किसका था? तो जय जवान जय किसान लाल बहादुर शास्त्री। और जय जवान जय किसान जय विज्ञान ये किसने कहा था? कमेंट करिए। जय जवान जय किसान जय विज्ञान ये किसका नारा था? कमेंट करके बताइए। मिलिंद पन्हो क्या है? तो मिलिंद पन्हो एक पाली का ग्रंथ है, option number C right answer है। चोल शासकों की भाषा क्या थी? तो जो चोल शासक थे उनकी भाषा तमिल थी, option number C right answer है। पुराणों की संख्या टोटल कितनी है? तो पुराण आपके 18 हैं, option number A right answer है। अशोक किस राजवंश से संबंधित थे? तो अशोक थे आपके मौर्य, यहां पर लिखा नहीं है, नोट कर लीजिए। अशोक जो थे ये आपके मौर्य वंश से संबंधित थे, मैं लिख देता हूं मौर्य वंश के थे अशोक। याद रखिएगा कई बार पूछा गया क्वेश्चन है, मौर्य वंश के थे अशोक। सिंधु घाटी के लोग निम्नलिखित में से किस की पूजा करते थे? तो सिंधु घाटी के जो लोग थे ये पशुपति जी की पूजा करते थे, option number C right answer है। पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठे निम्न में से किससे पराजित हुए? तो पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठे अफगानों से पराजित हो गए थे, ऑप्शन नंबर ए। भारत में कलेक्टर पद का सृजन कब से हुआ? तो कलेक्टर का पद जो है ये 1772 ईस्वी से सृजित हुआ था, ऑप्शन नंबर ए। गांधी जी ने डांडी यात्रा प्रारंभ की थी, तो गांधी जी की जो डांडी यात्रा है ये प्रारंभ हुई थी साबरमती आश्रम से, option number B right answer है। और अकबर के शासनकाल में अनुवादित महाभारत के फारसी में अनुवाद, उसका नाम क्या था? तो फारसी में रज़मनामा है महाभारत का नाम, क्या है? रज़मनामा। वैदिक युग में डैश, तो वैदिक युग में आपके विधवा पुनर्विवाह कर सकती थी, वैदिक युग की बात हो रही है, option number C right answer है। नवपाषाण काल के लोगों द्वारा पाला गया प्रथम पशु कौन सा था? तो नवपाषाण के लोगों द्वारा कुत्ते को सबसे पहले पाला गया, ऑप्शन नंबर सी।
निम्नलिखित अधिनियमों में से किसने किसने गवर्नर जनरल की परिषद को कानून बनाने की शक्ति प्रत्यायोजित की? तो कानून बनाने की शक्ति प्रत्यायोजित की थी। राइट आंसर हो जाएगा आपका चार्टर अधिनियम अठारह और इसके साथ ये रहा आपका आज का आखिरी क्वेश्चन। एंग्लो मराठा युद्ध में मराठाओं की हार का कारण क्या था? तो मराठाओं की हार का कारण योग्य नेतृत्व की कमी, सैनिक दुर्बलता, अंग्रेजों की ताकत का सही अनुमान करने में विफलता। उपरोक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा। एक हजार क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिए हैं। ये रहा आपका सरप्राइज क्वेश्चन। आप बोलेंगे तो तीन हजार, चार हजार, पांच हजार इतिहास के क्वेश्चन लेकर आएंगे। यदि इसके, इसको कंटिन्यू रखना है तो कमेंट बॉक्स में नेक्स्ट पार्ट जरूर लिखना। क्या लिखना है? अगला पार्ट। अगला पार्ट चाहिए तो कमेंट बॉक्स में एक हजार एक से लेकर एक हज-, आपके ग्यारह सौ तक के क्वेश्चन आएंगे। इस प्रश्न का आंसर दीजिए, कांग्रेस का एकमात्र वार्षिक अधिवेशन कौन सा था जिसमें गांधी जी द्वारा अध्यक्षता की गई थी? ऑप्शन दे रहा हूं, ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी में से कोई एक सही है। कमेंट करके बताइए गांधी जी ने किसमें अध्यक्षता की थी। <clears throat> दोस्तों ईमानदारी से मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूं, वीडियो बना रहा हूं। आपका छोटा सा फर्ज है, प्लीज हमारे इस वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ज़्यादा हमें मोटिवेशन आएगा और क्वेश्चन आपके लिए बनाएंगे। तो प्लीज़ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।